हेलो जी, नमस्कार, गुड इवनिंग, कैसे हैं आप सब? और मैं रेनू एक नए वीडियो में आप सबका स्वागत करती हूँ। इवनिंग से वीडियो स्टार्ट हो रहा है, शाम का टाइम है, शाम के बजे होंगे चार, साढ़े चार। और इस टाइम पर मैंने, ये उसी दिन का व्लॉग है जिस दिन हमने घर शिफ्ट किया, मतलब संडे का व्लॉग है। और मैंने सारी गाजर धो करके काट ली हैं, मतलब तीन किलो गाजर थी, तीन किलो में से दो किलो के लगभग मैंने धो करके छील करके और फिर काटना शुरू कर दिया है मोटे मोटे टुकड़ों में। और अब इनको कुकर में मैं सीटी लगवाने वाली हूँ। मतलब कि आप सोच रहे होंगे कि ये क्या कर रही है दीदी, आज बनाएगी तो क्या बनाएंगी, गाजर <laughs> ऐसे क्यों बॉईल कर रही हैं। तो आज मैं बनाने वाली हूँ गाजर पाक। और गाजर पाक बनाने के लिए सबसे सिंपल और सबसे बढ़िया तरीका है और बहुत ही टेस्टी गाजर पाक बनेगा। आप व्लॉग के अंत तक जुड़े रहिएगा और welcome करती हूँ आप सबका एक नए व्लॉग में। फटाफट से कर दीजिए वीडियो को लाइक और चैनल पर नए आए हैं तो कर लीजिए वीडियो चैनल को सब्सक्राइब। मैं आप लोगों के लिए डेली इसी तरीके के बढ़िया बढ़िया व्लॉग लेकर आऊँगी। अगर आपको पसंद आता है तो आप मेरे व्लॉग में अपना एक लाइक का जो बटन है वो ज़रूर प्रेस करके जाइए। तो यहाँ पर मैंने ये गाजर जो है ना <clears throat> इनमें कुछ कम रह गई थी तो मैंने एक दो गाजर और ऐड की हैं क्योंकि मुझे लग रहा था ये काफ़ी कम है दूध के हिसाब से। तो जी मैं आप लोगों से मिल रही हूँ फेस कैमरे में शाम के चार बजे, ठीक है। और सारा काम फिनिश हुआ है। आप लोगों को मैं बता दूँ ये ऊपर शिफ्ट हो गया है, फेस कैमरे में भी बता रही हूँ। और ये सब मतलब रेडी होने के बाद में, वैसे मैंने दूध तो सुबह ही रख दिया था मावा निकालने के लिए। इसे आज मैं बना रही हूँ गाजर पाक। मैंने बताया था आप लोगों को पिछले ब्लॉग्स में कि बच्चों को कुछ अच्छा दिए बहुत दिन हो गए। मेरा मन था कि मैं कुछ अच्छा सा बना के खिलाऊं, क्योंकि सर्दियाँ शुरू होते ही मन करता ही है यार हर एक माँ का बच्चों के लिए कुछ अच्छा करे। तो मैंने सुबह ही दूध चढ़ा दिया था। तो ये देखिए अभी दिखाती हूँ बैक कैमरे में। देखो मावा अपना निकल रहा है। अब बस मेरे को इसके किनारे का हटाना है। ये बैठ के अब मैं हटाऊंगी क्योंकि बीच में मेरे कई काम थे, मैं वो काम करने लग गई थी। तो अब इसका हटा के ना, और फिर ये गाढ़ा गाढ़ा दूध बचा है, इस थोड़ी देर में मावा तैयार हो जाएगा। फिर इसमें गाजर मिलानी है बस मेरे को, ठीक है। इसमें मैंने गाजर बॉईल कर रखे हैं साबुत कट करके ही, मतलब साबुत को मैंने कट करके बॉईल कर दिया, सीधा फोड़ के डालूंगी इसमें। तो जी यहाँ पर मैंने स्टोव को नीचे रखा है ना, जैसे कुकटॉप को, तो यहाँ पर मैंने ये कंबल जो होती है ना, फौजी कंबल जो मैं नीचे भी बिछाती थी, वो वाली मैंने यहाँ किचन में बिछा ली है, जिससे कि ठंड ना लगे और अच्छा लगता है इस पे बैठ करके काम करना। मतलब फर्श की जो ठंड होती है ना वो हमारे अंदर तक नहीं पहुँचती है, नहीं तो फिर नीचे ठंड पे फर्श पे बैठते हैं ना तो ठंड लगने का ज़्यादा चांसेस हो जाते हैं। तो यहाँ पर गाजर देखिए मेरी बॉयल हो चुकी है, एकदम मतलब गल कर तैयार है। इसमें थोड़ा सा पानी भी हो गया है क्योंकि मैंने शुरू में थोड़ा सा इसमें दूध ही डाला था वैसे, आधा कप के लगभग, उसी का ये मावा सा इकट्ठा भी हो रहा है देखो। तो यहाँ पर सारी गाजर फोड़ करके मैंने डाल दी है दूध के अंदर। अब इसमें उतना देखिए, मैं जितना दूध अगर शुरू में मैंने चढ़ाया था ना पूरा पतीला भर के, अगर मैं उतना दूध लेती और ये दो किलो गाजर लेती तो मुझे बहुत बड़ा तो बर्तन चाहिए होता और गैस भी ज़्यादा लगती। तो ये सोच करके मैंने दूध तो स्लो फ्लेम पर, और टाइम चाहिए होता, मेन टाइम के अकॉर्डिंग काम होता, टाइम मुझे बहुत ज़्यादा देना पड़ता इसको, जो कि मैंने अभी नहीं दिया इस तरीके से। आगे बताती हूँ सारा प्रोसीजर। अभी यहाँ बता देती हूँ, मैंने उड़द की दाल और चावल जो है ना वो भिगो रही हूँ। और कितनी उड़द की दाल ली है जितना आपको इस गिलास में दिख रही है, मतलब इसका एक चौथाई हिस्सा खाली छोड़ा है, बाकी सारी उड़द की दाल थी और इतने दोगुने मैंने चावल ले लिए। और ये मैं भिगोने वाली हूँ, कल इडली और डोसा बनने वाला है मेरे घर पे, तो यहाँ पर वो मैंने भिगो के छोड़ दिया साइड में। अब मैं दोबारा से आपको इसकी कंडीशन दिखाती हूँ। तो यहाँ पे मैंने दोनों को आधे आधे पार्ट में कर लिया, क्योंकि कुकर भी धोने का तो हो ही गया था, उसमें गाजर बॉईल की थी, तो दोनों को अलग अलग रख दिया तो थोड़ा जल्दी हो जाएगा, मुझे उतना टाइम नहीं लगाना पड़ेगा, यहाँ पर उतनी देर नहीं बैठे रहना पड़ेगा। तो ये देखिए अभी कुछ इसकी कंडीशन ऐसी है। ज़्यादातर जो दूध का जो पानी था ना, देखो शुरू में मैंने फ्लेम वो रखी थी, स्लो रखी थी, और जैसे ही मुझे गाजर इसमें डालनी थी, गाजर मैंने डाली और गाजर का पानी साथ में आया, तब मैंने फ्लेम ज़्यादा कर दी थी, क्योंकि दूध के लगने का डर रहता है, लेकिन गाजर में जो पानी है उसके लगने का डर नहीं है, वो जल्दी से अपने आप जल जाएगा अगर फ्लेम हाई रहेगी तो भी, और हमारा गाजर पाक जो है वो जल्दी बनेगा। तो यहाँ पर देखिए पानी ज़्यादातर ख़त्म हो, हो रखा है, और ज़्यादातर लोग क्या करते हैं इसी स्टेज पर गलती कर जाते हैं, उनको लगता है कि पानी पूरा ख़त्म हो गया और अब इसमें चीनी मिला दी जाए, लेकिन यहाँ पर चीनी मिलाने की बजाय आप कम से कम भी ना पंद्रह से बीस मिनट और रखें इसको, क्योंकि इसके अंदर अभी भी बहुत पानी है और वो पानी होता है ना, वो जब हम चीनी डालते हैं तो मेल्ट होकर के ना अच्छे से नहीं जलता है और हमारे गाजर पाक में जो टेक्सचर आना चाहिए वो नहीं आता है, जो टेस्ट आना चाहिए वो नहीं आता है। आप देखिए अब पानी इसका ख़त्म है, ये देखिए इस स्टेज पर पानी बिल्कुल भी नहीं है। ये ज़्यादा से ज़्यादा दस या पंद्रह मिनट का ही अंतर होता है, दस पंद्रह मिनट में सारा खेल जो है ना वो बिगड़ जाता है गाजर पाक का। तो यहाँ पर मैंने घी बिल्कुल भी ऐड नहीं किया था इसमें, खाली दूध ही था। तो ये देखिए अभी मैंने इसमें डाल दी है चीनी, क्योंकि ये थोड़ा सा वो हो गया था ना, सूख चुका था, बिल्कुल पानी नहीं था। तो अभी अगर इस स्टेज पे चीनी डालेंगे तो वो चाशनी बनेगी, नहीं तो चाशनी बनने में बहुत टाइम लगेगा और वो पानी छोड़ देगी और जैसा बनना चाहिए वैसा तो हम कई देर तक रखेंगे तो भी नहीं बनेगा। तो चीनी एकदम सही टाइम पर डालें, जब एकदम ये हो जाए कि हाँ गाजर पाक जो है उसमें बिल्कुल भी पानी नहीं है, उसने पतीले से चिपकना मतलब पतीले को छोड़ दिया है, घी रिलीज़ कर दिया है, उस टाइम पर जाकर हमें चीनी डालनी है। तो यहाँ पर मैंने ड्राई फ्रूट्स अभी डाले हैं क्योंकि मेरे बच्चों को आधे कच्चे और आधे पके हुए, आधे पके से जो होते हैं ना वो अच्छे लगते हैं। तो ये देखिए गाजर पाक बनकर अपना तैयार है। कलर भी बिल्कुल वैसा ही आया है क्योंकि ये सिक गया था अच्छे से। लास्ट में जो सिका है ना उसी से कलर आता है, पहले सिके हुए से कलर नहीं आता है। मतलब लास्ट थोड़ा बहुत भी पानी इसमें रह जाएगा तो वो कलर नहीं आएगा जो कि आना चाहिए। यहाँ पर मैं आपको बाहर आकर और दिखा देती हूँ। देखिए अब कितना प्यारा सा इसका कलर आया है और इसमें घी भी इसने रिलीज किया है, बल्कि मैंने इसमें दूध ही ऐड किया था, मैंने घी इसमें ऐड किया भी नहीं। तो आप लोग भी टेस्ट कर लीजिए। तो जी गाजर पाक बनने के बाद में हम लोग आ गए थे मार्केट और थोड़ा सा रोज़ ऐसे मन करता है कि थोड़ा घूम कर आएँ, अच्छा लगता है खुद को ही ऐसे घूमना। कहने का मतलब है कि पूरे दिन घर में बोर होती रहती हूँ, तो थोड़ा देर के लिए दो दिन हो गए हम पैदल पैदल निकल चलते हैं। तो यहाँ पर इतना सारा लहसुन मैंने छीला है, मतलब एक कटोरा भर के लहसुन छीला है, क्या काम आएगा वो आप वीडियो में आगे देखेंगे। देखिए कितना सारा लहसुन छील लिया है वापस आने के बाद में। मार्केट से आते ही मैं लग गई थी और आज मैं लेकर आई थी ये बहुत सारा लहसुन, आधा किलो लहसुन लेकर आई थी। तो जी मार्केट से आ गए, मार्केट से आने के बाद में मैंने ये सारा लहसुन जो है ना ये छीला है इतनी देर बैठ करके। मैंने सोचा आज इसकी चटनी तो बना कर ही मानेंगे, ठीक है। बहुत दिन हो गए सोचते हुए, लेकिन बस ये है कि टाइम नहीं था, क्योंकि टाइम नहीं है मेरे पास। <laughs> अरे शोर मत करो। ये देखो दोनों का, शिवांश ऊपर बैठ जा बेटा, कैसे लटक रहा है।
इसको मैं सेल्फ।
तो यहाँ पर ये जो लहसुन था ना, इसको कूट लेना है अच्छे से, इस तरीके से कूट लेंगे ना तो इसका ये फ़ायदा होगा कि ये जो मतलब काटने में जो टाइम लगेगा ना वो टाइम हमारा बच जाएगा। और छोटे छोटे को काटने में बहुत टाइम लगता है, तो इसको मैंने इस तरीके से बेलन से और एक गिलास में डाल करके कूटा है। तो यहाँ पर मैंने तेल चढ़ा दिया है और तेल के अंदर डालेंगे जीरा। इस लहसुन की जो चटनी बनेगी, चटनी मान लीजिए, सब्जी मान लीजिए उसके लिए। और इसमें बाकी कुछ भी नहीं पड़ेगा, बस ये जो है ना लहसुन जाएगा और मसाले जाएंगे। तो ये देखिए दरदरा कूट करके कुछ ऐसा है, तो जीरा डाल दिया है। अब डाल देते हैं इसमें लहसुन और डालेंगे साथ में पिसी हुई लाल मिर्ची। अगर आपके पास साबुत है तो साबुत को सिलबट्टे पे पीस कर डालिए, बहुत ही टेस्ट आएगा इसमें, बहुत मज़ा आएगा। मतलब चटनी खाने का एक अलग ही वो होता है ना कि ट्रेडिशनल टेस्ट इसमें आएगा। तो वो लाल मिर्ची, थोड़ी सी हल्दी डालनी है, थोड़ा धनिया पाउडर, थोड़ा सा नमक, बस इतना सा काफ़ी है। और इसमें डाल दीजिए आधा गिलास पानी और फिर ढक करके और इसको कम से कम आधे घंटे पकाना है स्लो फ्लेम के ऊपर। ढक के आधे घंटे कम से कम पकाना है, मतलब आधे घंटे के बाद में ही इसका जो कच्चापन है वो जाएगा और इसका जो ओरिजिनल टेस्ट होता है ना वो आएगा।
तो जी चटनी बनकर अपनी तैयार है और आप लोग इसको गर्मा गर्म रोटी के साथ या पराठे के साथ सर्व कीजिए। ठंडी के टाइम में ये चटनी जो है ना, ये पराठे के साथ में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। आप एक लोग मतलब आप लोग एक बार ट्राई करके देखना। पता नहीं क्यों मेरी तबीयत ख़राब हुई ना, उसके बाद में आवाज़ लड़खड़ाने सी लगी है। तो यहाँ पर मैंने रोटियाँ सेकनी स्टार्ट कर दी है क्योंकि रात का टाइम है और बच्चे सारे बीमार हैं, तो फिर मैं पराठे नहीं बनाने वाली क्योंकि बच्चे मानते नहीं, फिर मैं बीच में ना पानी ज़रूर पियेंगे और गर्म करके दो तो भी ठंडे के लिए ज़िद करेंगे। तो मैंने सोचा चलो पराठे नहीं बनाएंगे, रोटी ही बनाएंगे। तो जी ये जो जो वीडियो था इसका करेंगे हम लोग अब यहीं पर एंड, मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ में बहुत जल्द। तब तक के लिए bye and take care, thanks for watching. जाते जाते वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। Bye, take care.